हेलो स्टूडेंट्स, आज हम यहां पे पंजाब सिवल सर्विसीज के लिए एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक यू पर डिस्केशन करेंगे, राइट, हाउ टू कबर करन्ट अफेर्स फॉर पंजाब सिवल सर्विसीज जो हमारा अपकमिंग एक्जैम है 2024 में, राइट, ओक ओ ठीक है जी, तो नोटिफिकेशन can be out anytime student for पंजाब सिवल सर्विसीज आपको पता ही है, नोटिफिकेशन कभी भी आ सकती है, लास्ट नोटिफिकेशन I think बहुत टाइम हो गया है, बच्चों का patience lose होता जा रहा है दिन, जैसे जैसे दिन निकल रहे हैं, और अब तो पूरा 23 भी निकल गया, बट हाँ, ये शौर है कि 2024 में exam हो रहा है for Punjab Civil Services, ठीक है, तो motivate रही है student, ठीक है, बिलकुल भी ऐसे वो नहीं करना है, demotivate नहीं होना है, ठीक है, चलो छोड़ देते हैं, officer नहीं बनते हैं, कुछ और बन जाते हैं, या फिर और नहीं तो घर का ही कर लेते है ठीक है, या कुछ भी, ठीक है, या पढ़ना छोड़ देते हैं, ऐसा बिलकुल मत करना student, ठीक है, because उस time पे, ठीक है, जिसने ये नहीं सोचा, ठीक है, उस time पे वही person जो है, वो select होगा, ठीक है, उसी का dream, goal वही अचीव करेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो इसी सारे student मेरे से यहाँ पूशने भी आते हैं, कि मैं हम current affair कैसे cover करें, ठीक है, static portion तो सब कोई पता है, ठीक है, you know that, कि static portion कैसे cover करते हैं, right, ठीक है जी, okay, okay, but current affair को लेकर बच्चों में बहुत doubt रहते हैं, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, कि मैं हम newspaper cover कर रहे हैं, बहुत सारा time जा रहे हैं, ठीक है, तो बताये कैसे cover करें, right, मैं magazine पढ़ रहा हूँ, तो वो भी मुझे समझ में नहीं आ रही है, ठीक है, मैं YouTube चैनल पे cover कर रही हूँ, वो भी मुझे मतलब बहुत ज्यादा, obviously बच्चे, हर रोज आप current affair करोगे, तो आप सोचिए आपके साथ कितना सार student आपके पास, you know, pile up हो जाएगा, फिर ऐसा तो है, नहीं student की, आपने किया, और उसके बाद computer की तरह, code की form में, you know, mind में हर चीज स्टोर होगे, ऐसा बिलकुल नहीं है, उसको revise भी करना पड़ता है, बार बार, है ना, तो student उसी को लेकर student की बहुत सारे doubts है, जो मैं आज इस video की through, you know, clear करने की try करूंगी, ठीक है, तो see here student, मैंने यहाँ पे कुछ list बनाई है, एक rough सी list बनाई है कि किस तरीके से student आप current fair को cover कर सकते हैं, उस पे हम बात करते हैं, ठीक है, सबसे पहले समझो student newspaper, ठीक है, newspaper के उपर student हम बात करते हैं, ठीक है जी, तो देखिए, अगर मैं बात करूं, news paper की, ठीक है, ठीक है, परसनल भी है, परसनल, why personal, because इसके साथ मेरे एक बहुत अछय experience भी रहे है, ठीक है, सबसे पहले तो student, this is the most reliable source, सबसे ज्यादा relevant source जो अगर कोई है current affair को cover करने का according to me and expertise that is your newspaper से एर स्टूडेंट current affair के लिए आपको मैं कहते हूँ अगर आप YouTube पे एक बार सर्च कर लो तो I don't know कि आपको कितनी sites मिल जाएंगे बट यहाँ वो जो information provide कर रही है क्या वो authentic है क्या वो सही है because student journal knowledge का कोई end तो है नहीं under the sun everything is important each and every concept is important क्या पता examiner खहां से उठा लो तो फिर तो student एक तरीके के limit unlimited चीज़े होगी न हमारे पास और student exam है कोई unlimited कोई वो तो है नहीं unlimited ना तो आप पढ़ सकते हो और नहीं वो एक viable source है right तो उसको तो हम cut कर देते obviously student हमें limit तो अपने आपको करना ही पड़ेगा कहीं न कहीं आपको अपने आप पे limit लगानी पड़ेगी अपने source पे limit लगानी पड़ेगी so that आप उसको revise कर सको yes or no revise कर सको उसको पढ़ सको उसको learn कर सको right तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं so see here student first of all try to understand कि मैं newspaper को क्यों बोल रही है कि ये एक सबसे relevant source है सबसे ज्यादा authentic source है see here student कोई भी news है कोई भी news है कि उपर अगर आपको to the point अगर आपको information मिलेगी तो वो आपको newspaper से मिल सकती है second चीज ये affordable बहुत है student आप इसको अराम से अपने घर में afford कर सकते हूँ affordable बहुत है ठीक है इसके और भी बहुत सारे benefit है newspaper कबर करने के पहले चीज student आपकी reading habit बहुत अच्छी डवलाप होती है reading habit डवलाप होती है student आपकी इससे second चीज आपको knowledge तो यहां से मिली रही है और उस knowledge को student आप कहीं पे भी use कर सकते हो आप अपने prelims में भी use कर सकते हो prelims में भी वो आपके help करेगी और आपके means में भी help करेगी जो दो most important steps एं student आपके exam के और interview में तो no doubt about that interview में तो आपके help करेगी करेगी इसका मतलब यह है student कि अगर आप मालो कोई magazine cover कर रहे हो अगर मालो आपको YouTube channel follow कर रहे हो हो सकता है student वो आपको prelims में help कर दे वो आपको mains में help करते बट हो सकता है कि वो आपका interview में help ना करे यहीं if possible है कि वो आपका prelims में help ना करे mains में करते but newspaper is the only source only source जहाँ बे student आपको तीनो stages जो हमारे exam की है तीनो में आपको वो क्या करेगा help करेगा prelims में भी करेगा mains में भी करेगा और न्यूस पेपर जो है, वो must है student, अगर आप और कुछ भी नहीं पढ़ रहे न, तो please, it's my humble request student, आप न्यूस पेपर को ज़रूर पढ़िए, daily basis पे, अब आपका मेरे से question यह होगा मैम, कि कौन सा न्यूस पेपर पढ़ें, ठीक है, तो CR student, state PCS के लिए, चाहे आप कोई भी state PCS की त्यारी कर रहें, बेशक हम यहाँ पे बात, पंजाब सीवल सर्विसीस की कर रहें, आप दो न्यूस पेपर पढ़िए, टहला Indian Express, और दूसरा आपका कोई भी regional paper student, कोई भी regional newspaper, कोई भी, कोई भी हो सकता है student हो, डाटर भी उन हो सकता है, अजीत हो सकता है, जग बानी हो सकते हैं, कोई भी, तैनिक भासकर, कोई भी, और regional cover, जहाँ पे आपकी पंजाब से related current affair आती हैं, ये बात student आप अपनी copy में note करते जाओ, आरती की तरह सुनना नहीं है, ये बस आरती की तरह आप सुनते जा रहे हो, नहीं, ये बात clear हुई, आपको पहला point, ये newspaper कौन कौन से cover करने हैं, note कर लीजी student, please note it down, clear आपको, Indian Express पढ़ने हैं, regional newspaper कोई भी, any newspaper, जितने भी मैंने बताए, data review, data review पढ़ सकते हो, अजीत पढ़ सकते हो, जगबानी पढ़ सकते हो, दयनिक भासकर पढ़ सकते हो, ठीक है, जो भी आपका एक regional newspaper, language कोई भी हो, कोई फर्क नहीं पढ़ता, Indian Express no doubt आप English के लिए पढ़ोगे, English में ही पढ़ोगे, English में available है वो, इसे आपको English भी improve होगी और आपको national, international current affair भी आपके यहां से cover होंगे, but for regional, अगर वो पंजाबी में newspaper है, no problem, अगर वो newspaper आपका पंजाबी में है, कोई problem नहीं है, student, पंजाबी में अगर newspaper है, कोई problem नहीं है, student, आप पंजाबी में भी उसको cover कर सकते हैं, कोई problem नहीं है, English में है, कोई problem नहीं है, ठीक है, clear है, यह बात आपको clear होनी चाहिए, regional newspaper किसी भी language में है, कोई फर्क नहीं पढ़ता, आपको सिर्फ पढ़ना है उसको, ठीक है, अच्छा, अब आप मेरे से कहोगे कि मैम, क्या-क्या cover करें newspaper में से, क्या cover करें हम newspaper में से, to see your student, newspaper में से student, एक तो आपको, जो मैंने आपको national newspaper बताया, मतलग कि Indian Express बताया, उसमें student सबसे पहले तो आप उसका front page भी पढ़ना है, आपको editorial भी पढ़ना है, अच्छा, बहुत बच्चे न, editorial skip कर देते, see your student, editorial जो है न, student, वो बहुत important है, क्योंकि एक तो student, आप जब पढ़ते हैं, तो आपके mind में एक story डवलप होती है, और stories को याद करना बहुत इजी होता है, अच्छा, फिर बच्चे मेरे से पूछते हैं, कि मैं editorial पढ़ने में हमारा time बहुत चला जाते है, तो बच्चे time तो जाएगा, इसको कोई और तोड है नहीं, मैं आपको बोलो कि जादू की पुड़िया घोल के पीलो, आपका 15 मिंट में cover हो जाएगा, तो मैं ऐसा आपको कुछ भी नहीं बोलने वाली, आप newspaper पढ़िये, daily basis पर पढ़िये, एक time ऐसा आएगा student, जब आपको दिखना शुरू हो जाएगा, कि newspaper के अंदर बहुत सारी news repeat होती रहती, जिनको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो आपका time automatically reduce होता जाएगा, तो भी बनती जाएगे आपके, अच्छा, दूसरी बात ना चीज, बच्चे मेरे से बहुत बोलते हैं कि मैं newspaper में क्या cover करें, newspaper तो बहुत बढ़ है, तो student, see here student, अगर तो आप exam को ध्यान में रखके पढ़ोगे, मेरे अगर आपने PYQ session बहुत ध्यान से देखें, तो अब तक आपको guess हो जाना चाहिए कि newspaper में से क्या पढ़ना है, और क्या नहीं पढ़ना, डू और डू नोट आपको बहुत अच्छे से cover हो चुका होगा, अब तक आपको पता लग चुका होगा, और अगर आपको नहीं, अब तक नहीं पता चला, तो कोई problem नहीं, student, you can contact with me, आप आईए, आभी मन्यू, institute में विजिट कर सकते हैं, आप मेरे से offline आके पूछ सकते हैं, ठीक है जी, मैम, ये newspaper है, ठीक है, आप बताईए इसमें से क्या cover करूँ, मैं क्या ना cover करूँ, ठीक है, ओकी, clear है जी, इतना मैं आपको, इससे of view से important नहीं है, मालो किसी MP ने दूसरे MP को गाली दे दी, एक MP ने दूसरे MP के खिलाफ statement दे दी, पारलेमेंट के अंदर जगडा हो गया, आपको लगता है क्या exam point of view से important है, नहीं है, क्या पूछे का examiner उसमें, क्या MP ने दूसरे MP को क्या बोला, नहीं, बट आप से examiner ये ज elections होई है, पंचाइती के elections होई है, वहाँ से कुछन बनते हैं, स्टुडे, राइट, ओके, clear है, फिर कोई army personal की कोई death हो गी है, कोई बहुत ज्यादा, you know, अगर तो बहुत ज्यादा news में है, फिर तो okay है, ठीक है, अच्छा, कहीं पे कुछ local कोई लडाई हो गी है, ठीक है, क कोई murder, कोई kidnapping, कुछ ऐसा news है, obviously, वहाँ से question नहीं आ सकता, अगर आप वो भी पढ़ रहे हो, तो फिर इसका मतलब आपको पता ही नहीं है, कि आप किसके लिए पढ़ रहे हैं, फिर तो आप entertainment के purpose से पढ़ रहे हो, student exam point of view से नहीं पढ़ रहे हैं, exam point of view से student क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना, जब आप मेरे PYQ कवर करते जाओगे, तब आपको पता चलता जाएगा, कि हंजी, newspaper जो है, वो किस तरीके से मुझे कवर करना है, उसमें किस तरीके से questions आ रहे हैं, कैसे questions आ रहे हैं, यह आपको वहाँ से पता चलेगा, ठीक है जी, okay, I hope कि आपको ऐसी news को कवर करने के लिए मालो कोई government scheme है, ठीक है, तो आप इनने 8 बार के लिए आप इनको go through कर सकते हैं, government sites को, important, important, बहुत ज़्यादा नहीं, ministry of ruler development, ministry of like agriculture, यह दो तिन important है, ठीक है, जो बहुत important है, ठीक है, ruler development के लिए से related, agriculture से related, जो ministries है, P.I.B. है, for the national news, वो आप cover कर सकते हैं, बहुत आराम से, government sites से, अगर आप news paper बहुत ध्यान से पढ़ रहे हैं, almost government schemes cover हो जाती, बट फिर भी अगर कोई रह जाए, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, government sites से, फिर तीसरी बात करूँ, मैं magazines की, बहुत magazines है, student मैं यहाँ पे कोई एक particular magazines का नाम नहीं ले सकती, कोई भी magazine, even आप current comment box में भी बता सकते हैं, कि मैं यह magazine जो है, मैं follow कर रहा हूँ, यह मैं कर रही हूँ, ठीक है, so that मैं आपको बता सकूँ कि, वो magazine आपके लिए कितनी relevant है, ठीक है, आप मुझे comment में बताना, बहुत सारी बहुत बच्चे magazines में नहीं बता सकती, बट आप कोई follow करते हैं, आप comment box में बताईए मेरे को कि मैं यह magazine follow कर रही हूँ, क्या मुझे करना चाहिए, यह नहीं करना चाहिए, यह कितना cover करना चाहिए, और कितना relevant है, यह prelims को लेकर, यह mains को लेकर, ठीक है, फिर मैं आपको guide कर सकते हूँ, otherwise magazines को student आप पढ़ सकते हैं, कोई magazine आपको लगता है कि हंजी, इसमें government schemes के बारे में बहुत अच्छे से बताया जाता है, या इसके अंदर जो भी scheme, हमारी government की, जो भी initiatives है, वो बहुत अच्छे explain किये जाते हैं, तो आप पढ़ सकते हैं, you can go with it, okay, next बात करते हैं student YouTube की, हाँ YouTube से ब recommend नहीं करूँगी, बट हाँ, कोई current affair, बहुत ही authentic तरीके से current affair कर सकता है, then you may go for it, ठीक है जी, next है budget and economic survey, ये student आपको तभी latest पढ़ना होता है, ये आपको latest, ठीक है, जैसे आपका 2024 में exam है, तो जो हमारा FAB की अंदर, जो हमारा budget and economic survey आता है, उसको आपको पढ़ना होता है, must rated, ठीक है, इसकी summary भी आती है, student, summary पढ़ सकते हैं, बाकी आप budget को online लीजी, ठीक है, इसके उपर student मैं फिर कभी बात करूँगी, इसमें से क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा budget है भाई, इतना बड़ा economic survey, आप सब तो पढ़ने and video, see here student, एक तो हमारी YouTube की उपर, YouTube की उपर student, हमारी current affairs की video आती है, ठीक है, रोहित गर्चासर की, रोहित गर्चासर की videos आती है, आप उनको current affair की लिए follow कर सकते हैं, ठीक है, current affair के लिए follow कर सकते, second चीज क्या है student, देखिया, एक तो आप अभिमन्यू आईएस की, अभिमन्यू आईएस की PCS के लिए, specifically PCS के लिए magazines आती हैं, आप site पे जाके, अभिमन्यू की site पे जाके, आप उसको free of cost जो है, वो आप पढ़ सकते हो, download करके, दूसरी चीज, student हमारे current affair चलते हैं, current affair cover होते हैं, student हमारी YouTube पे, अभिमन्यू आईएस चैनल है, वहाँ पे रोहित गर्चा सर के थुरू, current affair की वीडियो जाती हैं, एक तो वीडियो आती है, to the point, जिसमें कोई एक particular topic cover किया जाते हैं, आप उसको कर सकते हैं, और current affair को तो आप cover करी सकते हैं, ठीके जी, वो current affair, आईएस, PCS, सबके लिए relevant current affair है, combined current affair चलते है, student, ठीके, आप वो भी follow कर सकते हैं, ठीके जी, अगर आपको magazine चाहिए, तो आप अभिमन्यू आईएस पे call करके, या site पे जाके, आप magazine के बारे में भी पूछ सकते हैं, ठीके, जिसमें current affair cover होत दिया, budget and economic survey के बारे में बता दिया, economic हमारी जो अभिमन्यू की current affair magazine है, वीडियो है, उसके बारे में भी हमने यहाँ पे बात की, clear है, student, clear है, student, if you have any doubt, any doubt, अभी भी student, अगर आपको कोई doubt है, please ask me, आप contact कर सकते हैं, student मेरे से, ठीके जी, ओके, और भी student, अगर आपको static portion से related, अगर आपको कोई doubt है, then you may also contact me, ठीके, जी, okay, clear आपको, कोई doubt है, यहाँ पे, budget and economic survey पे हम फिर कभी बात करेंगी, ठीके, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बता दिया, लेकिन थोड़ा सा I think होगी, इसको थोड़ा सा यहाँ पे elaborate form में आपको मुझे समझाना पड़ेगा, क्यों तो जो हमारे economic के सर है, economy के सर है, सार्थक सर, मैं उनको, उनसे request करूँगे कि वो students के लिए इस पे एक video लेकर आए, जिसमें यह बताया जाए कि budget and economic survey कैसे cover करना होता है, for the Punjab civil services, ठीके जी, okay, ठीके student, तो ठीके student, हमारा new batch भी start हो चुका है, for the Punjab civil services, आप enroll कर सकते हैं, link आप को description box में मिल जाएगा, right, और भी कोई doubt है student, then also contact with me, you may also contact with me, ठीके students, thank you, thank you so much, have a nice day.